हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको bataunga कि आप flipkart ke customer care से कैसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर कैसे आप उनसे बात कर सकते हैं, उनका number क्या है, क्या रहता है। तो दोस्तों अगर आपको कोई प्रोडक्ट आपने Flipkart से मंगाया है उसमें कोई problem है, या फिर आपको रिटर्न या रिफ़ंड के लिए problem आ रही है, या फिर आपको पेमेंट आपने ऑनलाइन पेमेंट किया है तो उसमें कुछ problem हो गया है, तो कैसे करना है आपको कांटेक्ट, इन सारी चीज़ों के लिए आज की वीडियो में हम सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना Flipkart एप्लीकेशन जो है, इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लीजिए। जैसे दोस्तों आप Flipkart एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज आता है। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है अकाउंट लिखा हुआ, यहाँ पे इसमें आप अकाउंट के ऑप्शन में क्लिक करना है आपको। जैसे दोस्तों आप अकाउंट के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो अब आपको इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है हेल्प सेंटर लिखा हुआ, यहाँ पे हेल्प सेंटर के ऑप्शन में आप क्लिक करिए। हमें हेल्प चाहिए तो हेल्प सेंटर में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हेल्प सेंटर में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट जो जो आपने ऑर्डर किया हुआ रहेगा वो सारा प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको क्या रहता है कि आपको किस प्रोडक्ट से रिलेटेड रिलेटेड आपको problem आ रही है उसी में आपको कांटेक्ट यानी कि उसी में आपको सपोर्ट मिलेगा, हेल्प मिलेगा। तो जैसे कि मैंने ये प्रोडक्ट इसमें मैंने ऑर्डर किया है तो इसके ऊपर हम क्लिक कर लेंगे, या फिर आप दूसरा प्रोडक्ट जो ऑर्डर किया होगा तो अगर आपको इस तरीके से ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, इससे बैक हो जाइएगा और ये जो ऑर्डर वाला जो ऑप्शन है ना दोस्तों, इसमें आप क्लिक करिएगा। जैसे आप ऑर्डर वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो कौन सा प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको problem है उसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिएगा। तो फॉर एग्जांपल मुझे इस ऑर्डर से रिलेटेड problem है तो हमने इसमें क्लिक कर लिया। अब यहाँ पे आपको आना है नीचे और यहाँ पे देखिएगा एक ऑप्शन है नीड हेल्प का, तो नीड हेल्प वाले ऑप्शन में आप क्लिक कर लेंगे। जैसे आप नीड हेल्प में क्लिक करेंगे तो ये सपोर्ट का पेज खुलेगा। अब आपको यहाँ पे चैट करने का ऑप्शन है, लेकिन आपको तो बात करना है यानी कि फ़ोन पे डायरेक्टली बात करना है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, देखिए जैसे कि, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे मोर ऑप्शन में और समथिंग एल्स का ऑप्शन यहाँ पे हमने please type and let me know what I can help you. मैं यहाँ पे लिखूँगा कि I want to call customer service लिख के हमने सेंड किया। अब यहाँ पे बोल रहा है कि वेयर is my order या फिर किसके लिए आपको चाहिए, तो get delivery agent number, fast delivery possible, get my bill invoice. तो यहाँ पे समथिंग एल्स फिर से मैंने टाइप किया। अब देखते हैं यहाँ पे क्या वहाँ से आता है। Please type I want to contact customer support. तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया नीचे कि sure how would you like to contact us, और यहाँ पे रिक्वेस्ट अ कॉल, कॉल के लिए रिक्वेस्ट कराना है तो यहाँ पे कॉल, और यहाँ पे चैट के रिक्वेस्ट कराना है तो चैट के नीचे। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट अ कॉल में हम क्लिक करेंगे। अब जैसे आप रिक्वेस्ट अ कॉल में आपने क्लिक किया, यहाँ पे बोल रहा है कि sure to connect you to right customer support executive, please tell me you preferred language. किस लैंग्वेज में आप कस्टमर सपोर्ट टीम से आप बात करना चाहते हैं, यहाँ पे पूछ रहा है। तो यहाँ पे मैं हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लूँगा। अब यहाँ पे बोल रहा है कि इस नंबर से आपको कांटेक्ट करना है, ये नंबर आपका यहाँ पे बोलेगा, तो यहाँ पे येस इस नंबर से। तो यहाँ पे ओके और receive a call on your register phone number in the next couple of minutes, यानी कि कुछ मिनट्स में आपको कॉल आएगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है और जैसे ही हमने वेट कर लिया, अब यहाँ पे फ्लिपकार्ट कस्टमर सर्विस से आपको कॉल आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप कॉल बात कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे इसको कट कर दिया। अब यहाँ पे इस तरीके से आप बात कर सकते हैं flipkart ke customer care से। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।